बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इंजीर खाओ, जोड़ों का दर्द गायब हो जाएगा। रोटियों के डब्बे में लौंग रख देने से रोटी नरम हो जाएगी। जल्दी सोना और जल्दी उठ जाने से बुढ़ापा देर से आता है। तवील जिंदगी और जवान नजर आते हैं। तंग जीन्स का इस्तेमाल न करो, चहलकदमी ज़रूर किया करो। अदरक वाली चाय ज़रूर पिएं। आयरन की कमी को बढ़ाने के लिए गोभी और पालक का इस्तेमाल किया करें। इंसानी जिस्म में मौजूद नमक का तेज़ाब इस कदर तेज़ होता है कि वो स्टील को भी गला सकता है। रोज़ाना इलायची वाला दूध पीने से आपका हाजमा बेहतरीन हो जाएगा। पुरानी कब्ज़ भी दूर हो जाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब भी कोई इंसान सदका करता है तो वो सत्तर शैतानों के जबरे तोड़ता है। और रोज़ाना कच्ची अदरक खाने से बढ़ती हुई उम्र छुप जाती है और चेहरा जवान दिखाई देता है। दायमी कब्ज़ वाले मरीज जब भी अमरूद को देखें तो देखते ही चूम लें। सब अद्वियात छोड़कर सिर्फ अमरूद खाना शुरू कर दें, दायमी कब्ज़ से निजात मिल जाएगी। तीन चीजें बाई को बाई का दुश्मन बना देती हैं: जन, जर, जुबान और जमीन। अमरूद पर थोड़ी सी अजवाइन लगाकर खाओ। सर घूमना, आंखों का आगे अंधेरा आना वगैरह भी ठीक हो जाएंगे। एक कहावत है कि आप जब चाहो दूर जा सकते हो, मगर आप जब चाहो वापस नहीं आ सकते। लीमू के छिलके ज़ाया ना करें, जमा करें, वॉशिंग मशीन में डाल दें और मशीन को चला दें, सारी जमी हुई मैल निकल जाएगी। शादी की बंदिश को जड़ से ख़त्म करना है तो रोज़ाना सौ मरतबा या लतीफ़ अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ पढ़ें, इंशाअल्लाह बंदिश टूट जाएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ेद बालों को उखेड़ने से मना फरमाया है कि वो मोमिन का नूर है। हम जितने खुश रहेंगे हमको उतनी ही नींद की कम ज़रूरत पेश आएगी।
अगर आप अपना मकसद वक्त से पहले दूसरों को बता दें तो आपकी मोटिवेशन कम हो जाएगी और आपकी कामयाबी के चांस कम हो जाएंगे। सफ़र करने से दिल के दौरे और डिप्रेशन का ख़तरा कम होता है। ख्वाब में बालों में कंघी करना खुशी मिले नफ़ा हासिल हो। हाथों में पिलाहट नज़र आए तो ये जिस्म में आयरन की कमी को वाज़ेह करता है। ऐसे में केले ज़्यादा इस्तेमाल करें। अगर दांत टेढ़े हो गए हैं तो दांतों पर रोज़ाना मिसवाक किया करें, दांत सीधे हो जाएंगे। सोने से कबल नीम गर्म पानी पी लेना गुर्दों को साफ कर देता है। माल्टा खाने से इंसान जिस्मानी बीमारियों से महफूज रहता है। दूध में छोटी मक्खी का शहद डालकर पीने से चेहरे की शताबी तकरीबन अस्सी साल तक बरकरार रहेगी। जानबूझकर चींटियों और ज़मीन पर रेंगने वाले जानवरों पर पांव रखने से रिज़्क तंग हो जाता है। किबला शरीफ की तरफ मुंह करके थूकने से रिज़्क की तंगी हो जाती है। सर के नीचे हाथ रखकर सोने से नींद जल्दी आ जाती है। सब्ज रंग गौर से देखने से आपकी नज़र तेज हो जाएगी। सफ़ेद रंग के कपड़े पहना करो, क्योंकि सफ़ेद रंग के कपड़े पहनने से शख्सियत में निखार आ जाता है। चॉकलेट खाने से रंग सांवला हो जाता है। क्रिकेट खेलने से कद बढ़ जाता है। और नाजरीन, पॉपकॉर्न सेहतमंद तरीन चीज़ है। यह हड्डी और दांतों के लिए बेहतरीन है। नाखून पर लीमू के छिलके रगड़ दो, नाखून मजबूत हो जाएंगे। दिन में पांच मरतबा आहिस्ता और गहरे सांस लेने की कोशिश ज़रूर करें, इससे दिमाग पुरसकून हो जाता है। जिस घर में सांप बच्चे पैदा कर दें वहाँ मुसीबतें ज़्यादा आती हैं। सुबह को जल्दी जल्दी चलने से दिल की बीमारियां करीब नहीं आती। बार बार पेशाब की हाजत होती है तो एक चटाक भुने हुए चने खाकर ऊपर से थोड़ा गुड़ खा जाएं। दो हफ्ते लगातार ऐसा करें, पेशाब का मसला हल हो जाएगा।
बूढ़े लोग ज़्यादा दिन तक इस्तेमाल करें। जिस औरत की उम्र पैंतीस साल हो, उसको चाहिए कि वो माल्टे का रस और चुकंदर ज़्यादा से ज़्यादा खा ले। टांगों पर तेल लगाने से बदन की खुश्की दूर हो जाएगी। जिन लोगों को हमेशा बलगम की शिकायत रहती है, वो बैंगन की सब्जी पकाकर खाएं और रोज़ाना चार खजूरें खाकर कमज़ोरी से छुटकारा हासिल किया जा सकता है। अगर अपना वज़न बढ़ाना है तो कम अज़ कम पाँच केले खाएं, ऊपर से नीम गर्म दूध पी जाएं। याद रखें, मिल्क शेक नहीं बनाना। कमज़ोर हाजमे वाले अफराद केला खाने से गुरेज करें। दोपहर के वक्त एक घंटे की नींद दिमागी अमराज से तहफ़्फ़ुज़ देती है। शादी में कैसी भी रुकावट हो, नमाज इशा के बाद अव्वल आखिर ग्यारह बार दुरूद शरीफ और एक मरतबा सूरह मरियम की तिलावत करो। मकसद पूरा होने तक ये अमल ज़रूर करो। क़यामत के चंद होलनाक निशानियाँ। औरत लिबास पहन कर भी नंगी नजर आएगी। ज़िना आसान होगा और निकाह मुश्किल हो जाएगा। बीवी अपने शोहर की नाफरमानी करने लगेगी। औरतें अपने बाल छोटे रखेंगी। लोग रोज़ा रख कर फिर तोड़ देंगे। मर्द हजरात औरतों वाला फैशन अपनाएंगे। क्या आप जानते हैं कि पिता उस वक्त परेशान होता है जब आप दस बजे तक नहीं सोते और सूरज तलू होने से पहले जागते नहीं। कच्चा लहसुन या कच्चा प्याज खाने से मुंह में बदबू आने लगती है। अदरक का टुकड़ा चबाकर खाने से इंशाअल्लाह बदबू ख़त्म हो जाएगी। ज़्यादा तेज़ गर्म चाय पीने से गले के कैंसर का खदशा तेज़ी से लाहक होता है। पानी में के गुलाब मिलाकर चेहरा धो लिया करो, चेहरा हमेशा जवानों जैसा दिखाई देगा। अस्सी फीसद दुनिया की आबादी ऐसी है जिन्होंने कभी जहाज पर सफर ही नहीं किया। मैदे को जिंदगी भर तंदुरुस्त रखना है तो खाने के बाद गुड़ खा लिया करो। जो फूलों को ज्यादा सूंघता है उसकी उम्र लंबी होती है।
जिनके पाँव में जख्म हो जाते हैं, वो रोज़ाना फूल गोभी को कच्चा इस्तेमाल कर लें, इंशाअल्लाह जख्म ठीक हो जाएंगे। पुदीने का कहवा बलगम को ख़त्म करता है, मतली और कै को रोकता है। और रोज़ाना सात दाने किशमिश के रात को पानी में भिगो दें और निहार मुँह खा जाएं, ऊपर से दूध पी जाएं। ये ऐसा एनर्जी ड्रिंक है जो हफ्ते में घोड़ों जैसी ताकत देता है और कुव्वत मुदाफ़ियत में इजाफा करता है। कमर का दर्द हो तो जूता एड़ी वाला मत पहने, बल्कि छोटा जूता पहने। सोने के लिए बारीक तकिया रखें। सुबह सवेरे उठकर अपने हाथों को पांव तक झुक कर ले जाएं और इस हालत में पाँच मिनट तक रहें। बांझ औरत को बकरी का गोश्त खिलाने से हमल बहुत जल्द ठहर जाएगा। खड़े होकर पेशाब करने से दिमाग की कमजोरी हो जाती है। मिट्टी के बर्तन में खाना खाओ, हमेशा जवान रहोगे। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। शुक्रिया।